भारत ने विकेट की पर बल्लेबाज रिचा गोश की 32 गेंदों में नाबाद 44 रन की मदद से 11 गेंदों में 119 रनों के लक्षे का पीछा किया। कप्तान हर्मन प्रीत कौर और सलामी बल्लेबाज शेफाली वर्मा ने क्रमशल 33 और 28 रन का योगदान दिया जिससे भारत कसको 18.1 ओव में 4 विकेट पर 119 रन हो गया। पहले बल्लेबाजी करने के लिए वेस्ट इंडीज ने ग्रूप दो मैच में 6 विकेट पर 118 रन बनाए। वेस्ट इंडीज के लिए सलामी बल्लेबाज स्टैफनी टेलर ने 40 गेंदों में 42 रन बनाए जबकि शिमेन केंप बिल ने 30 रन बनाए। भारत के लिए दीपती शर्मा सबसे सफल गेंद बाज रही जिन्होंने 15 रन देकर 3 विकेट लिए जबकि पूजा वस्त्राकर और रेनुका सिन को एक-एक विकेट मिला। भारत ने अपने पहले मैच में पाकिस्तान को 7 विकेट से हराया था। संक्षिप्ट स्कोर, वेस्ट इंडीज महिला, बीस ओव में 6 विकेट पर 118, स्टाफनी टेलर 42, दीपती शर्मा 3 बटा पंद्रा। भारत महिला, 18.1 ओव में 4 विकेट पर 119 प्रिचा घोशनाबाद 44, हर्मन प्रीत कौर 33, करिश्मा रामहरेक 2 बटा 14